आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल GM STUDY में। आज के वीडियो में हम लोग दो अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं। पहला रिलेटेड एग्जाम से है, एग्जाम आप लोग का कब होगा, और दूसरा जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एक घटना हो गया है, ठीक है। ये अफरा तफरी में घटना हो गया, क्या घटना हो गया, हो सकता है आपके साथ भी घटना हो, तो आप लोग वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और इस तरीके से कभी भी कदम नहीं उठाना है, ठीक है। तो चलिए पहला अपडेट यहाँ पर पढ़ लेते हैं। क्या है आपका, फरवरी मार्च में ओएमआर सीट व उत्तर पुस्तिका पर ली जाएगी परीक्षाएं। यानी आप लोग का एग्जाम कब होगा, फरवरी और मार्च में होगा, ठीक है। और ओएमआर सीट और उत्तर पुस्तिका पर ली जाएगी, ठीक है। मैट्रिक इंटर की परीक्षा अब एक बार में ही होगी, दो टर्म में नहीं होगा। ध्यान से समझिए, जो ओएमआर सीट पर एग्जाम लिया जाएगा उस तरीके से पहले टर्म वन में लिया जा रहा था, ठीक है। और उत्तर पुस्तिका वाला जो एग्जाम लिया जाएगा उस तरीके से टर्म टू का लिया जा रहा था। यानी देखा जाए तो टर्म वन और टर्म टू दोनों मिलाकर एग्जाम एक ही बार फरवरी या मार्च में लिया जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं कि आगे यहाँ पर डिटेल क्या दिया हुआ, आप लोग ध्यान से समझिएगा। झारखंड में अब मैट्रिक व इंटरमीडिएट के साथ 8वीं, 9वीं और 11वीं को एक ही परीक्षा होगी। मैट्रिक व इंटर की परीक्षाएं ओएमआर सीट और उत्तर पुस्तिका पर होगी, जबकि 8वीं, 9वीं और 11वीं की परीक्षाएं सिर्फ ओएमआर सीट पर होगी। इन परीक्षाओं का आयोजन फरवरी मार्च में किया जा सकेगा। यह फैसला गुरुवार को शिक्षा मंत्री जगन्नाथ महतो की अध्यक्षता में हुई झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक की अध्यक्षता और सचिव व अन्य शिक्षा अधिकारियों की बैठक में लिया गया। इस बाबत शिक्षा मंत्री ने शिक्षा सचिव को पत्र लिखकर एक बार में परीक्षा लेने की अधिसूचना जारी करने का निर्देश दिया है। शिक्षा सचिव अब जैक को एक बार में परीक्षा लेने का अधिसूचना भेजेंगे। इसके बाद जैक परीक्षा की तैयारी में जुट जाएगा। अब जैक के द्वारा एक नोटिस आएगा जिसमें आपका सारा डिटेल रहेगा कि मॉडल पेपर कब आएगा या फिर exam pattern किस तरीके से रहेगा, सारा कुछ आपको डिटेल से बता दिया जाएगा। इस चैनल के माध्यम से जो आपका क्लास है वो रेगुलर चलना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि ओएमआर सीट पर एग्जाम होने वाला है तो एमसीक्यू क्वेश्चन एकदम रहेगा। दूसरा आपका सब्जेक्टिव भी रहेगा, यानी सब्जेक्टिव भी पढ़ना होगा। तो इसके लिए भी हम लोग क्या करेंगे, थ्योरी क्लास भी चालू स्टार्ट करेंगे, ठीक है। इसके लिए आपका टाइम फिक्स रहेगा, समझ में आया ना। यानी जिस टाइम थ्योरी का होगा उस टाइम आपका एमसीक्यू नहीं होगा, टाइम फिक्स रहेगा, उसी टाइम पर सबको हाजिर हो जाना है क्लास को करने के लिए, ठीक है। और इसके लिए मैं आपको स्ट्रेटजी वीडियो भी बताएंगे कि पढ़ाई कैसे करना है, क्योंकि अभी 4 से 5 महीना लगभग बचा हुआ है, ठीक है। तो इस 4 से 5 महीने में सिलेबस को पूरा कैसे कवर किया जाए, सारे स्ट्रेटजी वीडियो में आपको बताएंगे, तो चैनल से जुड़ जाना है, ठीक है। टेंथ और ट्वेल्थ का फरवरी माह में एग्जाम होगा या, या फिर मार्च में एग्जाम होगा। किस तरीके से एग्जाम होगा, ओएमआर सीट भी होगा प्लस आपका सब्जेक्टिव भी होगा, ठीक है। अब बात रही 8वीं, 9वीं और 11वीं का, तो इन तीनों का जो एग्जाम है वो एक ही तरीके से एग्जाम होगा और वो भी फरवरी और मार्च में ही होगा या फिर अप्रैल में हो सकता है, ठीक है, क्योंकि इंटर और बोर्ड का एग्जाम होने के बाद होगा, यानी अप्रैल में आपका एग्जाम होगा 8वीं और 9वीं और 11वीं का। और किस तरीके से होगा, ओएमआर सीट पर ही सिर्फ होगा, आपको लिख कर एग्जाम नहीं देना है, सिर्फ आपको ओएमआर सीट पर ही एग्जाम देना है। तो आप लोग जितना से जितना हो सके सिर्फ एमसीक्यू, सिर्फ एमसीक्यू आप लोग पढ़िए, यानी 1 नंबर वाला क्वेश्चन जो रहता है वो सारे क्वेश्चन आप लोग कवर कर लीजिए, ऑल सिलेबस को कंप्लीट कर लीजिए। बाकी मेरे चैनल के माध्यम से भी क्लास चलना स्टार्ट हो जाएगा। दूसरा अपडेट क्या है वो ध्यान से देखिए। पढ़ाई के दबाव में 8वीं के छात्र ने फांसी लगा दी, उसकी जान चली गई। आप लोग इतना स्ट्रेस नहीं होइए पढ़ाई को लेकर, जो भी है चाहे जैसे भी है, ठीक है। ये लड़का क्या किया था वो ध्यान से देखिए, आप यहाँ पर पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा कि ये लड़का ट्यूशन गया आज, ठीक है। ट्यूशन जाने के बाद फिर ट्यूशन से आकर वो आत्महत्या कर लिया, खुशी कर लिया, फांसी लगाकर। रीजन पूछा गया तो पढ़ाई का दबाव था, मतलब क्लास एट में, सोचिए वो क्लास एट में था और वो पढ़ाई के दबाव में था। बताइए वो अभी टेंथ बोर्ड भी नहीं लिखा, ठीक है, ट्वेल्थ बोर्ड भी नहीं लिखा, तो बताइए वो कितना डिप्रेशन में भी जा रहा है। आप लोग टेंशन नहीं लीजिए, ठीक है। ये डिप्रेशन कैसे होता है वो ध्यान से समझिए। बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर होते हैं जो औंजा देते हैं, ठीक है। आप किसी भी तरीके से फेक वीडियो को देखकर ज़्यादा से ज़्यादा आप टेंशन नहीं लीजिए, ठीक है। देखिए आपका रिजल्ट मायने नहीं रखता कि आपका भविष्य क्या होगा, ठीक है। आपके अंदर जो टैलेंट है वही आपको आगे बढ़ाएगा और कुछ नहीं बढ़ाएगा, समझ में आया ना। हाँ, पढ़ाई करना है अच्छे से, लेकिन एंजॉय करके करना है, ठीक है। टेंशन से पढ़ाई नहीं करना है। बाकी हम आपके साथ हमेशा है, बस मेरे चैनल से जुड़ जाना है। आज की वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय झारखंड।